नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel medicine friend में। आज हम बात करने वाले हैं momate lotion के बारे में और जानेंगे इसके फायदे, नुकसान और इसको इस्तेमाल करने का तरीका। momate lotion टॉपिकल स्टेरॉयड है दोस्तों, जिसका इस्तेमाल स्किन रिएक्शन के लिए किया जाता है, यानी कि स्किन में जो खुजली हो जाती है, इचिंग हो जाती है या इन्फ्लामेशन हो जाती है, जैसे कि Exima, psoriasis, एलर्जिकल रिएक्शन हो जाती है, उसमें इसका यूज़ किया जाता है। इस लोशन का यूज़ बिना किसी डॉक्टर की सलाह आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसमें स्टेरॉयड होता है और जो स्टेरॉयड होते हैं हमारे स्किन के द्वारा हमारे शरीर में चला जाता है, जिससे हमारे शरीर में साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों, आइए पहले जानते हैं momate lotion कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है और इसकी एमआरपी क्या है। तो दोस्तों, momate lotion Glenmark pharmaceutical private limited की बनाई हुई प्रोडक्ट है। बात करें इसकी एमआरपी की, इसकी एमआरपी है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट रुपीज़ और ये तीस एम एल के पैक में आता है। दोस्तों, बात करें इसके कॉम्पोजिशन की, तो इसके अंदर जो कंपनी ने कॉम्पोजिशन डाले हैं, मोमेटासोन फुटरेट टॉपिकल सॉल्यूशन। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें मोमेटासोन यूज किया गया है, जो कि एक प्रकार की कॉर्टिकोस्टेरॉइड होता है, जिसका यूज Exima, psoriasis और उसके वजह से जो सूजन आ जाती है स्किन में, उसके लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा जो एलर्जिकल रिएक्शन हो जाते हैं, रैशेस हो जाते हैं, उसमें इसका यूज किया जाता है। अगर आपके स्किन में रेडनेस आ गई है किसी वजह से, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। जहां तक इसके डायरेक्शन फॉर यूज की बात है, तो इसका यूज उन्हीं पार्ट्स पे करना चाहिए जहां पे आपको इन्फ्लामेशन है, रिएक्शन है, यानी कि अगर आपको Exima की शिकायत है, psoriasis की शिकायत है और उसकी वजह से सूजन हो गई है, तो उसी एरिया में इसका यूज करना है। आप इसका यूज सुबह शाम कर सकते हैं। इस लोशन का यूज कभी भी अपने चेहरे पे नहीं करना चाहिए। अगर करने की ज़रूरत पड़े तो डॉक्टर की सलाह लेने के बाद ही इसको यूज अपने चेहरे पे करना चाहिए। इसके साथ-साथ अंदरूनी पार्ट्स होते हैं, उन पे इसका यूज नहीं करना चाहिए। ये मेडिसिन आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। ये दो फॉर्म में उपलब्ध होते हैं। पहला क्रीम के रूप में उपलब्ध होते हैं और दूसरा लोशन के रूप में उपलब्ध होता है। दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आपके इन्फेक्शन ज़्यादा एरिया में है तो आपको लोशन लेना चाहिए और कम एरिया में है तो उसके लिए आप क्रीम का यूज कर सकते हैं।
ये था दोस्तों momate lotion के बारे में एक छोटी सी जानकारी। अगर आपको इस रिलेटेड और भी कोई सवाल पूछना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much for watching.